Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं turai ke phool ke pakode. पकौड़े तो आपने बहुत खाए होंगे, पर इस turai ke phool ke pakode को बनाकर देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं और Crispy भी होते हैं। मैं आपको इसे तोड़कर दिखाती हूँ। आप इसे सॉस या चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, पर मैंने इसे सॉस के साथ सर्व किया है। आप इसे इवनिंग snacks में बना सकते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दें और bell icon पे भी क्लिक करें। चलिए देख लेते हैं turai ke phool ke pakode कैसे बनाएं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे कुछ तुरई के फूल लिए हैं, इन्हें मैंने धो लिया है। मेरे घर में एक तुरई का पेड़ है जिससे मैंने ये फूल तोड़े हैं। आप देख सकते हैं ऐसे तुरई के फूल होते हैं। इसमें से हमें ये बीच वाला पार्ट ऐसे हटा लेना है। सारे फूलों में ये बीच वाला पार्ट इसमें से हटा लें। आप जितने पकौड़े बनाना चाहते हैं उतने इसमें फूल यूज़ करें। इन सारे फूलों से हमने ये बीच वाला पार्ट हटा लिया है, आप देख सकते हैं। इसे बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है और ये तुरंत ही फ्राई होकर तैयार हो जाते हैं। अब हम बेसन का बैटर बना लेते हैं, जिसके लिए मैंने एक बाउल में लिया है एक कप बेसन। इसमें हमें डालना है दो बड़े चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा डालने से ये और भी ज़्यादा Crispy बनेंगे। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। मैंने लिया है आधा टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून चाट masala, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और आधा टीस्पून अजवाइन। अजवाइन इसमें ऑप्शनल है, इसलिए आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हमें डालना है स्वाद अनुसार नमक और फिर धीरे धीरे करके हम इसमें एक कप पानी डालेंगे। हमें इसे एक विस्कर से फेंटना है। विस्कर से इसमें लम्स नहीं आते हैं, इसलिए आप इसे फेंटने के लिए विस्कर यूज़ करें। अगर आपके पास विस्कर नहीं है तो इसे हाथों से भी फेंट सकते हैं या फिर चम्मच भी यूज़ कर सकते हैं। धीरे धीरे करके हमने ये सारा पानी इसमें डाल दिया है। बचा हुआ पानी भी मैं इसमें डाल दूंगी। इसका हमें अच्छा लम्पलेस बैटर बनाना है। ये बैटर ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए ना ही पतला होना चाहिए। आप देख सकते हैं इस कंसिस्टेंसी का हमें ये बैटर बनाकर तैयार करना है। अब हमने एक कढ़ाई ली है जिसमें हमें डालना है सरसों तेल। सरसों तेल से ये पकौड़े बहुत ही अच्छे बनते हैं, इसलिए मैंने इसमें सरसों तेल यूज़ किया है। आप चाहे तो कोई और तेल भी यूज़ कर सकते हैं। इसे हमें अच्छे से गर्म होने देना है। अब हमें ये फूल इस बैटर में डिप करना है। इस तरीके से इस तुरई के फूल को बेसन के बैटर में डिप करें और फिर हमें इसे तेल में फ्राई होने के लिए डाल देना है। ये तेल हमें अच्छा गर्म रखना है और इन पकौड़ों को हाई फ्लेम पे तलना है, क्योंकि ये पकौड़े बहुत ही जल्दी फ्राई होकर रेडी हो जाते हैं। ये तेल में मैंने एक लॉट फ्राई होने के लिए डाल दिया है। थोड़ी देर बाद हम इसे पलट लेंगे और दोनों साइड से अच्छे से फ्राई करेंगे। ये हमारे पकौड़े फ्राई होकर रेडी हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इस तरीके से तेल को ड्रेन करते हुए इन पकौड़ों को बाहर निकालें। अभी दूसरा लॉट भी मैंने फ्राई होने के लिए तेल में डाल दिया है। फ्राई हो जाने के बाद हम इन्हें भी एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये इतने पकौड़े मैंने तल लिए हैं, बाकी के पकौड़े भी मैं इसी तरीके से तल लूंगी। ये हमारे पकौड़े फ्राई होकर रेडी हो चुके हैं। अब आप इन्हें सर्व करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दें और bell icon पे भी क्लिक करें। अगली बार मैं एक और नई रेसिपी के साथ मिलूंगी, तब तक के लिए बाय एंड thank you.